Hello friends, welcome back to taste पर। तो आपको आवाज़ से पता ही लग रहा होगा कितनी क्रिस्पी हमारी मठरियाँ बनी हुई हैं या निमकी बनी हुई है, बहुत ही अमेजिंग बनी हुई है। कोई बता सकता है इसको हमने आटे और बेसन के से बनाया है, बहुत ही अमेजिंग तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। अगर के बच्चे आपके mathri वगैरह पसंद करते हैं तो आप बेसन और आटे की mathri बना के उनको खिला सकते हैं और बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि ये हेल्दी भी है। तो चलिए बिना देर करे इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। दो कप आटा लिया है, एक कप बेसन लिया है और उसमें नमक डाला है। इधर मैं थोड़ा सा अजवाइन ले रही हूँ और हाथों से अच्छे से मसल के डालूंगी, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। Then यहाँ कसूरी मेथी ली है, इसको भी मैं हाथों से अच्छे से मसल के डालूंगी, बहुत अमेजिंग फ्लेवर आएगा। और यहाँ मैंने मोयन के लिए यूज़ किया है ये virgin olive oil. Olive oil बहुत ही हेल्दी रहता है, प्लस आप यहाँ पर देसी घी की भी मोयन लगा सकते हैं। मोयन बस आपको इतना देना है कि जब ये अच्छे से आ, मिक्स करने के बाद मुट्ठी बनने लगे, एकदम से सिमट के एक मुट्ठी सी बन जाए, एक लड्डू सा बन जाए और वो हल्का सा बंध जाए, इतना मोयन परफेक्ट होता है। इतने में क्या होता है कि ना ज़्यादा क्रिस्पी बनती हैं और ना ज़्यादा फोकी फोकी बनती है। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आपका वो भी गलत है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा गिर जाएगा मोयन तो एकदम से फोकी छूते ही टूटेंगी और इससे क्या होगा, बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से मैंने थोड़ा सा और लगाया और इस तरीके से मैंने एक परफेक्ट डो बना लूँगी इसका। और देखिए अच्छे से हो गया है। अब मैं हल्का सा गुनगुने पानी से इसका एक सॉफ्ट सा डो लगा लूँगी। सॉफ्ट सा लाइक जैसे समोसों का रहता है या प्लेन सा, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा सॉफ्ट, कुछ इस तरीके का डो लगा के इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करा दूँगी। और रेस्ट कराने के बाद अब आप छोटी छोटी सी बॉल बना लीजिए और तोड़ने के बाद बस कुछ इस तरीके से लोइयाँ बना के, और जैसे नॉर्मल mathri पूड़ी या रोटी बेलते हैं, बस उतना छोटा साइज़, जितना छोटे साइज़ की आपको चाहिए आप उस हिसाब से इसको बेल के इसमें होल करके और इसको डीप फ्राई किया जाएगा। तो आप चाहें तो इसको एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं, बेक भी कर सकते हैं, पर जो टेस्ट इस तरीके से आएगा और बहुत ही अमेजिंग रहेगा। और वैसे भी ये ज़्यादा नहीं एब्जॉर्ब करेंगी ऑयल, तो बहुत ही हेल्दी रहेंगी। एटलीस्ट मार्केट से तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेंगी। तो देखिए फॉक की हेल्प से मैंने हल्के से होल कर दिए हैं और इससे क्या होगा, हमारी mathri फूलेगी नहीं। तो कुछ इस तरीके से बस ऑयल हमारा ये ऑलिव ऑयल गर्म हो गया है और बस अब मैं इसमें इसको डीप फ्राई कर दूंगी लो मीडियम गैस पर गोल्डन ब्राउन होने तक, जिससे कि परफेक्ट कलर भी आ जाए और अमेजिंग फ्लेवर वाली मठरियाँ हमारी रेडी भी हो जाएँ। आप इसको पापड़ी की तरह भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत पतली हैं, तो आप इसको पापड़ी की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लगेंगी और हेल्दी तो ये हैं ही, केवल आटे और बेसन से बनी है। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारी ये मठरियाँ डीप फ्राई हो जाएंगी। इसमें जितनी आपको डालनी हो आप डीप फ्राई कर लीजिए ऑयल के अकॉर्डिंग। और बस इसको डीप फ्राई करने के बाद और इसको ऑयल निकाल लीजिए अच्छे से, जिससे कि इसमें ऑयल ना रहे। और वैसे भी ये मठरियों ने बिल्कुल ऑयल एब्जॉर्ब नहीं किया है। बहुत ही अच्छी टेस्टी ये मठरियाँ रेडी हो चुकी हैं। तो देखिए हमने हमने निकाल ली। अब इसी तरीके से हम रिमेनिंग बैच को भी हम प्रिपेयर कर लेंगे। और बस हमारी अमेजिंग सी स्नैक टाइम के लिए, टी टाइम के लिए, इवनिंग टी के साथ खाने के लिए मठरियाँ बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुकी हैं। प्लस आप इसको टोडलर बेबी को भी दे सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी अमेजिंग सी हमारी मठरियाँ बनी हैं। तो आवाज़ से पता ही चल रहा होगा कितनी अमेजिंग है ये, कितनी खनक वाली आवाज़ आ रही है, बिल्कुल क्रिस्पी सी mathri रेडी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आसान सी रेसिपी पसंद आए, हेल्दी सी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब के आगे के बेल आइकन को ऑल पे रखिएगा जिससे आने वाली रेसिपी की अपडेट आपको टाइम पर मिले। Thank you, thanks for watching, enjoy.